उत्तर प्रदेश के जनपद हापुड़ के थाना बहादुरगढ़ क्षेत्र के गांव जखेड़ा रहमतपुर में पिछले दिनों तीन मौतों से गांव में हाहाकार मचा हुआ है। वहीं संजीव सैनी अपने घर में सो रहा था, जहां सोते हुए कान पर किसी जहरीले कीड़े के काटने से चीख पुकार मच गई। तभी एक घर में सांप को देखा गया तो संजीव को आनन फानन में हापुड़ देवनंदनी अस्पताल में भर्ती किया गया और करीब पंद्रह दिन बाद मेरठ भारत नर्सिंग होम के लिए रेफर किया गया, जिसके बाद दो दिन पहले चिकित्सकों ने घर भेज दिया, जिसके बाद रविवार की सुबह संजीव की मौत हो गई। आपको बता दें कि इससे पहले भी आस मोहम्मद जिनकी आयु 18 वर्ष, लाला जाटव आयु 18 वर्ष और अब संजीव जिनकी आयु भी 18 वर्ष ही है, इनकी सर्प से ही मौत हो गई। जवान बेटे मौत से आहत पिता लल्लू सैनी की हालत गंभीर है और मां कमलेश तथा परिवार का बुरा हाल है। इतना ही नहीं, आधा दर्जन के करीब महिला पुरुषों को सांपों ने बीते दिनों डसा, जिसमें तीन की मौत होने से गांव में भय का माहौल है।
छः तारीख को सांप ने काटा था सुबह चार बजे करीब में। फिर हम यहाँ को बहादुरगढ़ ले गए। बहादुरगढ़ से फिर सीधे देवनंदिनी ले गए। वहाँ बारह दिन आई सी यू में रहा था वेंटिलेटर पे।
ये घर में लेटा हुआ था और लगभग एक सवा महीने, एक महीने सात आठ दिन हो गए, इसे सर्प ने काटा था कान पे। उसके बाद में इसे देवनंदिनी हॉस्पिटल में ले गए सर, और देवनंदिनी के बाद में देवनंद देवनंदिनी में काफ़ी दिन इलाज चला। उसके बाद में देवनंदिनी वालों ने रेफर कर दिया मेरठ के लिए। मेरठ मेरठ भारत हॉस्पिटल में इनका इसका इलाज चला। हॉस्पिटल से ये कल परसों ही आया था सर। उसके बाद में सुबह इसकी मृत्यु हो गई।